देश दुनिया में कोरोना मामारी ने अपना कहर जारी रखा हुआ है वहीं हमारे देश में मास्क, सोशल दिस्टिंसिंग, सैनिटाइजर इन चीजों के उपयोग पर जोर दिया जा रहा है लोगों के चलान काटे जा रहे हैं किन्तो कोरोना का इलाज जिन अस्पतालों में हो रहा है उन अस्पतालों में सुविधाओं की कमी उनकी स्वच्ता पर सवाल उठ रहे है ऐसा ही मामला हर्याना की राजधाने चंडिगर से सटे पंचकुला में सामने आया है इस हिसाब से यहाँ कोरोना या अन्य मरीज भी अपनी जान खो बैठेगा इसी प्रकार का आरोप इस वीडियो में एक नागरिक लगा रहा है जो सपस्ट कहरा है कि एक नेगिटिव मरीज की यहाँ मौत हो गई है इधर इस संबंद में हर्यान सरकार के उचदिकार्यों को अवगत करवाया गया तो वह भी इस वीडियो को देख कर हैरान हो गए और संबंदित प्रशासन से इस मामले की पूरी जानकारी मांगी है मुख्या सचीव केशनी आनंद रोडा ने मामले को गंबीरता से लेते होए संबंदित जिलाधीश से रिपोर्ट मांगी है वह स्वास्ते सचीव राजी सरोडा ने भी मामले को गंबीरता से लिया है सबसे बड़ा सवाल यह उठता है कि सरकार ये टेस्टिंग पर तो जोर दे रही है लेकिन मरीजों के दिलों से ये भै दूर नहीं किया जा रहा जरूरत है मरीजों के दिलों से भै दूर करने की सरकार को स्पश कर दिना चाहिए कि लोग टेस्ट करवाएं और अपने घरों में क्वारिंटीन रहें उन्हें यह जर्स अता है अगर उनका टेस्ट पोजिटिव आता है तो उन्हें घर से उठा कर ले जाया जाएगा पेशेंट की रिपोर्ट नेक्टिव है हैं वो कहरे हैं रिपोर्ट नेक्टिव रात को नेक्टिव आही है और पेशेंट को ङोविड में अगर देन को सेक्ट्र छे सरकारी होस्पीडल का बुरा हाल ना डॉक्टर न शफाई करमचारी पूरे तरीक्य से वेवस्ता अस्त वेवस्त बुरा हाले जी यहां देखो बहुत बुरा हाल है यह लाइट रिंग बहार आ रही है निकल निकल गए आँ भई तो ना हमें भई इसलिए बठे हैं मैं लगविंदर सिंग परवाला से मैं सेक्टर शेव में कॉविड डिपार्टमेंट एव लोग में देमया मेरी वाइब और हमें यहां पे सभी पेशेंट को बहुत ज्यादा प्रशानी हो लिए कोई सुविदा नहीं है किसी प्रकार की दोक्टर की और रात को एक पेशेंट जिसकी डेथ हो चुकी है और बाद में उनके घरवाले जो बता रहे देए कि यह हमारा नेगटीव पेशेंट है और उसको पोष्टी में रखा हुए और उसकी डेथ होगी हमारे सामने ही बट उसकी पर रिपोर्ट नेगटीव आई थी रात को और वो पोष्टी में उसको इसकी डेथ हो गई और यहां कोई सुज़दा नहीं है बात्रूम का बुरा हाल है बहुत ही ज़्यादा कोई भी सुज़दा यहां पे नहीं है पेशेंटों के साथ बहुत बुरा हाल हो रहेगा ताजा अपडेट्स और बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अजप्रकाश टीवी और बेल आइकन दबाना न भूलें